हेलो डियर स्टूडेंट्स, आपका पुनः हमारे चैनल में स्वागत है। तो हम लोग पढ़ रहे थे class 10th की मैथ्स samantar shreni 5.1। तो 5.1 से पहले मैंने आपको पहले वीडियो में क्या बताया है, बेसिक, क्योंकि जब तक हम बेसिक नहीं सीखेंगे तब तक हम क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पाएँगे। तो बेसिक हमने सीख लिया और हमने देखा कि बहुत ज़्यादा सिंपल है, और मैंने आपसे कहा था कि आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको डिस्कस करिएगा, तो उम्मीद है कि आपने करा होगा डिस्कस। तो आइए आज हम 5.1 का नंबर 1 क्वेश्चन, निम्नलिखित स्थितियों में से किन स्थितियों में संबद्ध संख्याओं की सूची एपी है और क्यों। यानी कि इस क्वेश्चन में हमें चार क्वेश्चन दिए गए हैं, चार भाग दिए गए हैं, ठीक है। कितने भाग दिए गए हैं? चार भाग दिए गए हैं। ये चार भाग में से हमें बताना है कौन सी श्रेणी एपी की है और कौन सी श्रेणी एपी की नहीं है, ठीक है। तो नंबर 1 क्वेश्चन है, प्रत्येक किलोमीटर के बाद टैक्सी का किराया, यानी इन्होंने पूछा है कि क्या प्रत्येक किलोमीटर के बाद का टैक्सी का किराया, जबकि प्रथम किलोमीटर के लिए किराया जो है वो 15 रुपए है और प्रत्येक अतिरिक्त किलोमीटर के लिए किराया 8 रुपए और बढ़ जाता है, तो क्या ये वाली श्रेणी जो बनेगी वो एपी होगी? तो सबसे पहले देखिए, मैं यहाँ पे आपको बना के दिखाती हूँ सड़क, और हमारी जो सड़क होगी वो गवर्नमेंट की सड़क से यानी शहर की सड़क से अच्छी होगी, ताकि वो जल्दी टूटे ना और हमें क्वेश्चन भी जल्दी समझ में आ जाए। थोड़ी टेढ़ी बन गई भाई, सॉरी। हाँ, हमारी बन गई है एक सड़क। अब इस सड़क पर हम लोग चलेंगे, एक बस में बैठ गए हैं। हमारी एक छोटी सी मैंने बना दी बस, इस बस में हम लोग बैठ गए। अब इस बस से जब हम 1 किलोमीटर, मान लिया यहाँ तक की दूरी कितनी है, पहली किलोमीटर, प्रथम किलोमीटर है, तो जो प्रथम किलोमीटर का जो हमारा किराया है वो है 15 रुपए। कितने हैं? 15 रुपए। अब जो यहाँ पर उतरेगा भाई वो कितने रुपए देगा? 15 रुपए देगा। यानी कि यहाँ पर जो 1 किलोमीटर का किराया है, 1 किलोमीटर का किराया, 1 किलोमीटर का किराया जिसे हम किससे डिनोट करेंगे, ए वन से। ए वन बराबर कितना है, 15 रुपए, ठीक है।
भाई जो उतरा यहाँ पर उसने पंद्रह रुपए दे दिए। अब मान लो किसी को इससे एक किलोमीटर और आगे जाना है। अब इन्होंने बोला कि यदि आप पहले किलोमीटर से आगे अतिरिक्त किलोमीटर में जाना चाहते हैं तो आपका प्लस आठ रुपए बढ़ जाएगा, यानी आठ रुपए आपको पंद्रह रुपए के साथ साथ और देने पड़ेंगे। तो हमारे दूसरे मीटर का किराया कितना हो जाएगा? दूसरे किलोमीटर का किराया, दूसरे किलोमीटर के किराए को हम किससे डिनोट करेंगे? ए टू से। यानी कि पहले हम पंद्रह रुपए दे रहे थे, भाई दे रहे हैं, ठीक है। अब साथ में हम आठ रुपए और देंगे, पंद्रह और आठ कितना हो गया? तेईस, यानी हमारा ए टू कितना आ गया? तेईस रुपए आ गया। तो जो दो किलोमीटर तक जाएगा वो कितना रुपए किराया देगा? तेईस रुपए किराया देगा। अब मान लो एक व्यक्ति और है, उसको एक नहीं दो नहीं बल्कि कितने किलोमीटर जाना है? पूरा तीन किलोमीटर तक जाना है। तो वो पंद्रह प्लस आठ प्लस आठ रुपए क्या देगा? और किराया देगा। यानी कि तीसरे किलोमीटर, तीसरे किलोमीटर का, बच्चों मेरी राइटिंग इतनी बुरी नहीं है बट अभी मुझे पेन टैप पे लिखने की आदत नहीं है, इसीलिए यहाँ पे मेरी राइटिंग थोड़ी सी बुरी लग रही है, ठीक है, तो उसके लिए सॉरी। अब देखो पहले तो वो तेईस रुपए दे ही रहा था दो किलोमीटर के लिए, अब वो आठ रुपए क्या करेगा और देगा, तो तेईस प्लस आठ कितने हो गए हमारे? इकतीस रुपए। इसी तरह अगर हम ए फोर निकालेंगे तो ए फोर कितना हो जाएगा? इकतीस प्लस आठ, यानी कि अब किराया कितना हो गया? थर्टी नाइन। तो बात समझ में आई? पहले किलोमीटर के लिए पंद्रह रुपए किराया, दूसरे किलोमीटर के लिए तेईस, फिर इकतीस, फिर उनतीस। यानी लगातार जैसे जैसे किलोमीटर हमारा बढ़ेगा, किलोमीटर बढ़ने के साथ साथ हमारा किराया भी आठ रुपए बढ़ता जाएगा। तो अब इनसे, इन्होंने हमसे पूछा है क्या ये एक एपी की श्रेणी है या नहीं है। भाई जिसको एक्सप्लेनेशन वीडियो समझ में आई होगी वो देख के ही समझ जाएगा कि हाँ ये एपी की श्रेणी है, लेकिन हम फिर भी बना के देखते हैं कि क्या ये हमारी एपी श्रेणी है या नहीं है। तो A one comma A two comma A three comma dash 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 करते रहेंगे हम, ठीक है। ए वन कितना है हमारा? पंद्रह रुपए। ए टू हमारा कितना आ गया? तेईस रुपए। ए थ्री कितना आ गया हमारा? इकतीस रुपए। ए फोर भी हमने निकाल लिया, ए फोर कितना आ गया? थर्टी नाइन, और डैश डैश करते करते आठ आठ रुपए जोड़ते जोड़ते हम यहाँ पे हमारी क्या निकाल लेंगे, आगे की श्रेणी को निकाल लेंगे। तो अब भाई अब हम चेक कैसे करेंगे, देखो अब हम चेक कैसे करते हैं, तो चेक के लिए हम थोड़ा सा कलर क्या करते हैं, चेंज कर देते हैं। हमने चेंज किया, चेक करेंगे, ठीक है, शॉर्टकट में लिख दे रही हूँ चेक। तो चेक करने के लिए हम क्या निकालते हैं, सार्व अंतर, सार्व अंतर, सार्वंतर। अब सार्वंतर निकालने के लिए क्या करते हैं, दूसरे पद में से पहले पद को क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, ठीक है, यानी कि D one is equal to A two minus का ए वन। ए टू कितना है, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री माइनस कितना करेंगे, फिफ्टीन, और कितना आ जाएगा, आठ। इसी तरह हम चेक करेंगे डी टू, डी टू हमारा कितना है, डी टू निकालने के लिए ए थ्री माइनस क्या करेंगे, ए टू, यानी कि हम क्या करेंगे, थर्टी वन माइनस का ट्वेंटी थ्री, ठीक है, ए थ्री कितना है, थर्टी वन, ए टू कितना है, ट्वेंटी थ्री, माइनस करेंगे कितना आ जाएगा, आठ। और इसी तरह हम आगे भी जब माइनस करते जाएंगे तो हम देखेंगे कि हमारा D one is equal to D two is equal to D three is equal to जितने भी डी हैं सब आपस में क्या आ रहे हैं, बराबर, यानी हमारा सार्व अंतर क्या आ रहा है, बराबर। और जब हमारा सार्व अंतर क्या आएगा, बराबर आएगा, तो उस समय हमारी श्रेणी क्या होती है, क्या होती है बताइए, उस श्रेणी को हम क्या कहते हैं, एपी, यानी कि samantar shreni कहते हैं। तो सिंपल लिख सकते हैं, यह एपी है, ठीक है। क्यों है एपी, क्योंकि यहाँ पे सार्व अंतर क्या है हमारा, बराबर। अब आइए, अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड नंबर, किसी बेलन में उपस्थित हवा की मात्रा जबकि वायु निकालने वाला पंप प्रत्येक बार बेलन की शेष हवा का एक बट्टे चार भाग बाहर निकाल देता है। देखिए क्या कह रहे हैं यहाँ पर, किसी बेलन में उपस्थित हवा की मात्रा, हवा की मात्रा, हवा की मात्रा का मतलब यहाँ पर क्या है, आयतन से, कि किसी बेलन यानी सिलेंडर में जो हवा भरी है उसका आयतन, ठीक है। तो सबसे पहले हम बना लेते हैं एक बेलन, रसोई वाला बेलन नहीं, अपना मैथ्स वाला बेलन। ये बना बेलन, ये है बेलन, ठीक है। अब बेलन में क्या है, ऊपर से एक पंप लगा हुआ है, बेलन में एक ऊपर से पंप लगा है। तो जब हम इस पंप को प्रेस करते हैं तो यहाँ से एक भाग है जहां से हवा क्या हो रही है, बाहर निकल जा रही है। यानी बेलन में जितना जितनी हवा भरी है, पंप करने पर एक बार अगर हम उसको पंप करेंगे तो कितनी हवा निकल जाएगी, एक बट्टे चार। दोबारा जब हम उसको पंप करेंगे तो बची हुई हवा का एक बट्टे चार भाग दोबारा निकल जाएगा। दोबारा हम पंप करेंगे तो बची हुई हवा का एक बट्टे चार भाग फिर से निकल जाएगा। फिर नेक्स्ट टाइम हम पंप करेंगे तो बची हुई हवा का एक बट्टे चार भाग निकल जाएगा। हर बार मैंने बोला बची हुई हवा का, ठीक है, कुल हवा का नहीं, बची हुई हवा का एक बट्टे चार भाग क्या होगा, बाहर निकलता रहेगा। तो अब इन्होंने देखो क्वेश्चन में हमें ये नहीं बोला है कि कुल हवा कितनी है, ठीक है, बेलन में कुल हवा नहीं बताई है हमें, तो हम बेलन की कुल हवा को कितना मान लेते हैं, वन। कुल, कुल हवा मानेंगे वन। माना बेलन में हवा की मात्रा, हवा की मात्रा मतलब आयतन। आयतन को किससे डिनोट करते हैं, क्या बता सकता है कोई? कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा कि मैथ्स में आयतन को हम किस इंग्लिश के वर्ड से डिनोट करते हैं। तो माना बेलन में हवा की मात्रा मान रहे हैं, क्या मान रहे हैं, ए वन, यानी पहला पद हम मान रहे हैं ए वन, कितना मान रहे हैं, एक, ठीक है, कितना मान लिया हमने, एक। अब हम निकालेंगे ए टू, यहाँ पर थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे। अब हमें क्या निकालना है, ए टू। तो देखो ए टू बराबर क्या होगा, बेलन में से, बेलन में से, सॉरी, बेलन में से हवा का एक बट्टे चार भाग निकालने पर, निकालने पर, तो ए टू बराबर क्या हुआ, कुल हवा कितनी है, एक, और कितना निकालना है हमें इसमें से, एक बट्टे चार भाग निकाल लेना है। यानी कि ये जो हमारा सिलेंडर है, इस सिलेंडर को जब हम पहली बार पंप करेंगे, कुल हवा कितनी है, एक, जब हमने पंप किया इसमें से कितनी हवा निकल गई, एक बट्टे चार भाग हवा निकल गई। निकलने का मतलब क्या करना है, माइनस करना है। तो देखो इसको सॉल्व करने के बाद क्या होगा, चार एकम चार minus one upon four, four में से वन जाएगा बचा थ्री, थ्री अपॉन फोर। तो ए टू हमारा कितना आया, थ्री अपॉन फोर आ गया, सही हो गया। तो बची हुई हवा की मात्रा कितनी हो गई अब, तीन बट्टे, अब ए टू तो हमारा तीन बट्टे चार आया ही आया, साथ ही साथ अब हमारे बेलन के अंदर कितनी हवा बची है, तीन बट्टे चार। तो हम अगर अच्छे से क्वेश्चन, ताकि हम बाद में ना भूलें, तो इसको अगर अच्छे से नोट करना है तो यहाँ पर हम दो, एक लाइन ऐड कर लेते हैं, बची हवा की मात्रा बराबर तीन बट्टे चार। तीन बट्टे चार हमारा क्या है, ए टू भी है और बची हुई हवा भी हमारी कितनी है, तीन बट्टे चार। अब देखो नेक्स्ट स्लाइड में ए थ्री निकालना है, अब हमें क्या निकालना है, ए थ्री। तो ए थ्री निकालने के लिए क्या लिखेंगे, बेलन में शेष बची हवा में से एक बट्टे चार भाग निकालने पर बची हवा की मात्रा, बची हवा की मात्रा। ये लाइन समझ में आई? देखो सबसे पहले एक थी हवा, एक में से हमने कितनी निकाल दी, एक बट्टे चार हमने निकाल दी। एक बट्टे चार निकालने के बाद कितनी बची हवा, तीन बट्टे चार। तो ए टू कितना हुआ, तीन बट्टे चार। तो अब हमारे पास सिलेंडर में कितनी हवा है, तीन बट्टे चार। तो शेष बची हुई हवा कितनी है, तीन बट्टे चार। अब हम तीन बट्टे चार में से कितनी हवा निकाल देंगे, एक बट्टे चार हवा को हम दोबारा से निकाल देंगे। तो देखो ए टू क्या क्या ए थ्री कैसे निकालेंगे, ए थ्री तीन बट्टे चार माइनस तीन, यानी बेलन में कितनी हवा है, तीन बट्टे चार। और करना क्या है हमें, बची हुई हवा का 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 मतलब क्या होता है हमेशा, गुणा, हवा की या का हो, होगा यहाँ पर, तो का का मतलब क्या होता है, गुणा का एक बट्टे चार भाग निकालने पर। यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, तीन बट्टे चार क्या है, शेष बची हुई हवा, शेष बची हुई हवा में से बची हुई हवा का एक बट्टे चार भाग निकालने पर, अगर इसको सॉल्व करेंगे कितना होगा, तीन बट्टे चार माइनस तीन कम तीन, चार चक्को सोलह, चार और सोलह का एलसीएम कितना होगा, सोलह, चार में तीन का तीन लिख दिया, चार से सोलह कितने बार में डिवाइड जाएगा, चार चक्को सोलह माइनस तीन लिख दिया, गुणा सोलह से सोलह कितनी बार में जाएगा, एक बार में, तो हमने एक लिख दिया। तीन चक्को बारह माइनस तीन एकम तीन बटे सोलह, बारह में से तीन गया कितना बचा नौ, नौ बटे सोलह, यानी ए थ्री हमारा कितना आ गया, ए थ्री आ गया हमारा नौ बटे सोलह। यहाँ पर जो मेन लाइन है जहां पे हमें थोड़ा सा दिमाग लगाना है वो हमें इस पॉइंट पर लगाना है कि हमें शेष बची हुई हवा का, शेष बची हुई हवा में से बची हुई हवा का एक बट्टे चार भाग क्या करना है, निकालना है। तो अब देखो हमारे तीन पद निकल गए, तीन पद निकलने का मतलब हम बाकी काम अब, अब आराम से कर लेंगे। A two comma A one comma A two comma A three dash dash dash. A one कितना माना है हमने, वन, ए टू कितना आ गया हमारा तीन बट्टे चार, ए थ्री हमारा कितना आ गया नौ बट्टे सोलह। तो यहाँ से हम, हम क्या निकालेंगे बताइए, क्या निकालेंगे, सार्व अंतर। सार्व अंतर कैसे निकालते हैं, चेक करेंगे कि भाई ये एक एपी यानी samantar shreni है या नहीं है। तो देखो चेक करने के लिए सार्व अंतर, सार्व अंतर, सार्व अंतर यानी सबसे पहले क्या निकालेंगे, डी वन। डी वन निकालने के लिए क्या करेंगे, A two minus A one. A two कितना है हमारा, तीन बट्टे चार, तीन बट्टे चार माइनस वन यानी तीन चार एकम चार बट्टे चार, तीन में से चार जाएगा तो कितना आ जाएगा, माइनस का एक बट्टे चार, माइनस का एक बट्टे चार, यानी कि हमारा यहाँ पर डी वन आ गया माइनस का एक बट्टे चार। अब इसी तरह डी टू भी निकालते हैं, भाई डी टू अगर सेम आया तो ये एपी है, अन्यथा ये एपी नहीं है। तो A three minus A two, A three कितना है नौ बट्टे सोलह माइनस ए टू कितना है तीन बट्टे चार, सोलह और चार का एलसीएम कितना होगा सोलह, नौ का नौ लिख दिया, गुणा सोलह में से सोलह जाएगा एक बार में माइनस तीन, चार में से सोलह जाएगा चार बार में, कितना आ गया नौ एकम नौ माइनस चार तिया बारह बट्टे सोलह। तो यहाँ पर नौ में से माइनस बारह होगा तो बचेगा कितना, माइनस का तीन बट्टे सोलह। तो क्या यहाँ पर हमारा डी वन और डी टू बराबर है? अगर हम यहाँ पर हमारे डी वन और डी टू को क्या करेंगे, चेक करेंगे, तो क्या हमारा डी वन और डी टू बराबर आ रहा है? बराबर नहीं आ रहा है। देखो डी वन हमारा कितना आया, माइनस का एक बट्टे चार और डी टू कितना आ गया हमारा? माइनस का तीन बट्टे सोलह। तो अब हमें हमारा जवाब पता है D one is not equal to D two और जब D one is not equal to D two होगा तो यह ए पी नहीं है, यह ए पी नहीं है। अब आइए तो अब हम तीसरे क्वेश्चन में देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि प्रत्येक मीटर की खुदाई के बाद एक कुआं खोदने में आई लागत, जबकि प्रथम मीटर खुदाई की लागत डेढ़ सौ रुपये है। और बाद में अगर हम और कुआं खोदना चाहते हैं तो प्रत्येक एक मीटर खोदने के लिए कितने रुपए लगेंगे? पचास रुपए ज्यादा लगेंगे। यानी जनरली कुआं खोदा जा रहा है। अब कुआं जब शुरू में खोदा जाता है तो सबसे ज्यादा खर्चा कब आएगा? शुरू में आएगा। तो शुरू का खर्चा इन्होंने कितना बोल दिया? डेढ़ सौ रुपए। मान लो कोई चार मीटर गहराई तक कुआं खोदना चाह रहा है तो चार मीटर कुआं तक खोदने तक उसका खर्चा कितना आएगा? डेढ़ सौ। अगर चार के बाद वो पांच मीटर तक खोदना चाहता है तो उसे पचास रुपए क्या करना पड़ेगा? ज्यादा देना पड़ेगा। पांच के बाद वो छह मीटर तक खोदना चाहता है तो उसे पचास रुपए और ज्यादा देना पड़ेगा। आइए समझते हैं। सबसे पहले हम बनाते हैं एक कुआं। क्या बनाएंगे? कुआं। अब मान लो ये एक मीटर तक कुआं क्या हो गया है? खुद गया है। कितना? एक मीटर कुआं हमने खोदा और इतना खोदने में हमारा खर्चा कितना आ गया भाई? डेढ़ सौ रुपए आ गए। डेढ़ सौ रुपए हमारे खर्च हो गए। अब हम चाह रहे हैं कि इस कुएं को एक मीटर और एक्स्ट्रा खोद दें। एक्स्ट्रा खोदेंगे तो हमें प्लस और कितने रुपए देने पड़ेंगे? पचास रुपए और देने पड़ेंगे। हम फिर चाहते हैं कि भाई हम और खोद दे कुएं को, एक मीटर पानी साफ नहीं आ रहा है, हमें और अच्छा पानी चाहिए भाई, साफ साफ। तो हमने उसको और खोदा तो हमें और कितने रुपए देने पड़ेंगे? पचास रुपए और देने पड़ेंगे। और खोदना है एक मीटर और एक्स्ट्रा खोदना है तो कितने रुपए और देने पड़ेंगे हमें? पचास रुपए और देने पड़ेंगे। तो सिंपल क्वेश्चन देख के समझ में आ गया। तो यहाँ पर अगर हम लिखें ढंग से तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? प्रथम मीटर, सॉरी, प्रथम मीटर खुदाई की लागत बराबर कितना है? लागत इसको क्या मान लेंगे, क्या होगा ये हमारा ए वन, कितना है? डेढ़ सौ रुपए। अब इसी तरह दूसरे मीटर खुदाई की लागत यानी ए टू बराबर कितना हो जाएगा? डेढ़ सौ डेढ़ सौ में कितना जोड़ दोगे? पचास। कितना आ गया? दो सौ। यानी कि अगर दो मीटर कुआँ खोदना चाहते हो तो कितना खर्चा होगा? दो सौ रुपए का खर्चा होगा। इसी तरह अगर हम ए थ्री निकाल लें ए थ्री निकाल लें तो दो सौ प्लस फिर से कितना दोगे एक्स्ट्रा? पचास रुपए। कितना हो गया? ढाई सौ रुपए। इसी तरह ए फोर निकाल लोगे ए फोर निकाल लोगे तो ढाई सौ प्लस फिर से पचास रुपए दोगे, कितना आ जाएगा? तीन सौ रुपए। तो हमारी श्रेणी देखो क्या बनेगी। हमारा पहला पद क्या आ जाएगा? A one comma A two comma A three comma A four comma dash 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 dash. A one कितना है? डेढ़ सौ रुपए। ए टू कितना हो गया? दो सौ रुपए। ए थ्री कितना हो गया? सॉरी, ढाई सौ रुपए। ए फोर कितना हो गया? तीन सौ रुपए। देख के समझ में आ रहा है सार्वंतर क्या है हमारा? बराबर है। लेकिन भाई क्वेश्चन है तो क्वेश्चन को पेपर तो हमारा एग्जामिनर कहेगा भाई मैं आधे अधूरे से नंबर नहीं दूँगा, मुझे तो पूरा करके दिखाओ। तो हम अब क्या निकाल लेंगे? चेक कर लेंगे। चेक करने के लिए हम क्या निकालेंगे? सार्व अंतर। सार्व अंतर सबसे पहले निकालेंगे D one. D one is equal to क्या होता है? ए टू माइनस का ए वन। ए टू क्या है हमारा? दो सौ। दो सौ में से डेढ़ सौ जाएगा, कितना आ जाएगा हमारा? पचास रुपए आ जाएगा। इसी तरह से डी टू निकाल लो। डी टू कितना हो जाएगा? ए थ्री माइनस का ए टू। डी थ्री कितना है? ढाई सौ। ढाई सौ माइनस दो सौ इज इक्वल टू कितना आ जाएगा? पचास रुपए। इसी तरह डी थ्री निकालोगे, यानी A four D minus, sorry यहाँ माइनस आएगा, A four minus A three is equal to तीन सौ माइनस का ढाई सौ, फिर घटाओगे कितना आएगा? पचास रुपए। यानी कि D one is equal to D two is equal to D three, सब क्या आ रहे हैं आपस में? बराबर आ रहे हैं। यानी कि जब सार्वंतर बराबर होता है तो वो श्रेणी हमारी क्या कैसी होती है? एक samantar shreni होती है। तो सिंपल लिख देंगे कि सॉरी कहाँ गया भाई, वापस आ जा। तो हम सिंपल लिख देंगे यह एपी है, एपी क्यों है? क्योंकि यहाँ पर जो हमारा सार्वंतर है वो कितना आ रहा है? बराबर आ रहा है। सारे के सारे सार्वंतर कितने हैं? पचास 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 हैं, सारे सार्वंतर बराबर हैं, इसलिए हम कहेंगे कि यह श्रेणी कैसी है? हमारी samantar shreni है। अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, खाते में प्रत्येक वर्ष का मिश्रधन जबकि रुपए दस हजार की राशि आठ प्रतिशत वार्षिक की दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर जमा की जाती है, तो क्या ये वाली श्रेणी हमारी एपी होगी? तो देखो सबसे पहले कोई कठिन नहीं है, सिर्फ देखने में लगता है हमें ये मिश्र धन वाले क्वेश्चन हमारे दिमाग खराब करेंगे, पर कुछ भी नहीं है। एक बार ध्यान से देखिए। सबसे पहले हम प्रथम वर्ष की राशि हमें यहाँ पर दी है, कितनी दी है? दस हजार। प्रथम वर्ष की राशि कितनी दी है? दस हजार। तो लिख लें, सॉरी क्या हो गया, इरेजर। चलो कम से कम हम यहाँ तो इरेजर का यूज कर सकते हैं। बच्चों आपसे गलती होगी तो आप क्या करोगे, काटोगे। चलो प्रथम वर्ष की, प्रथम वर्ष की राशि कितनी है? प्रथम वर्ष की राशि जिसको हम क्या बोलेंगे, ए वन, ठीक है। कितनी दे रखी है हमें? दस हजार रुपए दे रखी है। अब साथ ही साथ देख लो यहाँ पर हमें दर भी दिया है, कितना दर दे रखा है? अगर हम दस हजार रुपए जमा करेंगे तो आठ प्रतिशत के हिसाब से हमें क्या मिलेगा, ब्याज मिलेगा। अब दर कितना है यहाँ पर, आठ प्रतिशत। और देखो इन्होंने कितना बोला, प्रत्येक वर्ष, यानी समय कितना है, एक वर्ष, एक साल। समय कितना हो गया, एक वर्ष, ठीक है। यहाँ पर प्रथम वर्ष की राशि यानी मूलधन दस हजार हो गया, दर आठ प्रतिशत हो गया, समय कितना हो गया, एक वर्ष। अब ब्याज निकालने का सूत्र सिंपल मैंने याद किया है। ब्याज निकालने के लिए पी आर टी बट्टे सौ, पी आर टी बट्टे सौ, पी यानी मूलधन, आर मतलब दर, टी यानी कि समय। अब देखो तो सबसे पहले अब हम क्या निकालेंगे, अब हमारे पास पहले दस हजार रुपए थे, अब दूसरे वर्ष क्या हुआ, उसमें आठ परसेंट का इंटरेस्ट लग गया, ब्याज लग गया, तो हमारे पैसे क्या होंगे, बढ़ जाएंगे। तो सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि दूसरे वर्ष के लिए हमारे पैसे कितने बढ़ेंगे। तो सबसे पहले हमें दूसरे वर्ष के राशि का क्या निकालना पड़ेगा, ब्याज। दूसरे वर्ष के राशि का ब्याज। ब्याज बराबर, देखो हिंदी में लिखूं तो मूलधन, सूत्र याद कर लेंगे, मूलधन गुणा समय गुणा दर या दर गुणा समय भी लिख सकते हो, ठीक है, बट्टे सौ। यानी कि मूलधन को किसे रिप्रेजेंट करते हैं, पी से। मैं पी आर टी, आर यानी पहले मैं दर लिखती हूँ तो पी आर टी यानी कि टाइम बट्टे क्या हो गया सौ। मूलधन कितना है आपका दस हजार, आर यानी दर कितना है आठ, टाइम कितना है एक वर्ष, बट्टे क्या हो जाएगा सौ। सौ के दो जीरो से दो जीरो कटेंगे, आपका आंसर कितना आएगा, आठ की मल्टीप्लाई किससे कर दोगे, सौ से कर दोगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे दूसरे वर्ष का ब्याज कितना आ जाएगा आठ सौ रुपए। यानी दस हजार रुपए के साथ साथ हमें ब्याज कितना मिल जाएगा, आठ सौ रुपए का ब्याज मिल जाएगा। तो दूसरे वर्ष जब हमारे पास पैसे होंगे, यानी जब हमारे पास ए टू आएगा वो कितना आएगा दस हजार और प्लस क्या जुड़ जाएगा उसमें आठ सौ रुपए का ब्याज जुड़ जाएगा। तो हमारे पास कितने रुपए हो गए, दस हजार आठ सौ रुपए हो गए। कितने हो गए, एक जीरो शायद मैंने ज्यादा लगा दिया, गड़बड़ कर देगा ये एक जीरो, अलाउ नहीं है हमें जीरो बढ़ाना, ठीक है। तो ए टू कितना निकल गया दस हजार आठ सौ, ए वन कितना है दस हजार, ए टू कितना निकल गया दस हजार आठ सौ। अब हम क्या निकालेंगे तीसरे वर्ष का ब्याज, क्योंकि पहले तो केवल दस हजार रुपए पे ब्याज मिला था, अब हमें दस हजार के साथ साथ इस आठ सौ रुपए पे भी तो ब्याज मिलेगा। अब हमें टोटल दूसरे वर्ष में कितने पे ब्याज मिलेगा, तीसरे वर्ष में दस हजार आठ सौ रुपए पर ब्याज मिलेगा। और पहले पे पहले कितना मिला था, दस हजार पर ब्याज मिला था। अब देखो तीसरे वर्ष का ब्याज निकाल लो। तीसरे वर्ष का ब्याज बराबर मूलधन कितना हो गया दस हजार आठ सौ, पहले दस हजार था, अब कितना हो गया मूलधन दस हजार आठ सौ, दर कितना है आठ, टाइम कितना है एक वर्ष, सॉरी बट्टे कितना आ जाएगा सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, कितना आया एक जीरो आठ गुणा आठ कम आठ, जब मल्टीप्लाई करोगे आठ अट्ठे चौसठ, आठ कम आठ, यानी कि कितना ब्याज मिल गया हमें आठ सौ चौसठ रुपए। पहले हमें कितना ब्याज मिला था? केवल आठ सौ रुपए मिले थे और अगले वर्ष में हमारा ब्याज कितना हो गया? आठ सौ चौसठ रुपए। यानी कि अब हमारा ए थ्री कितना आ जाएगा? A three A three A three में ए टू प्लस आठ सौ चौसठ रुपए, टू प्लस आठ सौ चौसठ रुपए। ए टू कितना है? दस हजार आठ सौ प्लस आठ सौ चौसठ रुपए क्या हो गए? हमें ब्याज मिल गए। हमारे भाई बैंक में पैसे जमा करने पर हमें क्या मिलता है? ब्याज। तो ऐड करोगे चार छः आठ, आठ दूनी सोलह और एक, हमारे पास ए थ्री कितना आ गया? ग्यारह हजार छह सौ चौसठ रुपए आ गया। तो देखो A one comma A two comma A three dash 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 dash. A one कितना है भाई? दस हजार। ए टू कितना है? दस हजार आठ सौ। ए थ्री कितना है? ग्यारह हजार छह सौ चौसठ रुपए डै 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 डै। अब हम क्या करेंगे भाई? चेक। चलो भाई चेक के लिए हम वाइट कलर का यूज करते हैं, ठीक है। अब चेक करेंगे। चेक कैसे करेंगे? सार्व अंतर से। सार्व अंतर निकाल के देखेंगे। सार्व अंतर यानी डी वन। डी वन निकालने के लिए क्या करेंगे? ए टू माइनस का ए वन। ए टू कितना है? दस हजार आठ सौ माइनस दस हजार, घटाओगे कितना आ गया? आठ सौ। डी वन कितना आ गया? आठ सौ। अब इसी तरह डी टू निकालो। डी टू कितना निकालोगे? ग्यारह हजार छह सौ चौसठ में से कितना निकलेगा? ए थ्री, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ कितना माइनस करेंगे, ए थ्री माइनस का ए टू करेंगे। कितना माइनस करेंगे? दस हजार आठ सौ। दस हजार आठ सौ घटाओगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? आठ सौ चौसठ। अब यहाँ पर देखो भाई बहुत बड़ा गेम हो गया। डी वन और डी टू तो हमारा बराबर आया ही नहीं। एक हमारा आया आठ सौ रुपये, एक आया हमारा आठ सौ चौसठ रुपये। तो हमारा सार्व अंतर बराबर नहीं है। और जब हमारा सार्व अंतर बराबर नहीं है इसका मतलब कि ये samantar shreni यानी कि एपी नहीं है। तो सिंपल सी लाइन यहाँ पर क्या लिख देंगे? यह ए पी नहीं है। ठीक है बेटा, ये जो मैं आपको क्वेश्चंस करवा रही हूँ, ये जो हमारी नई बुक एनसीईआरटी ने क्या किया है, हमारा बहुत ज़्यादा सिलेबस कम कर दिया है, बच्चों पर से थोड़े से बोझ को कम कर दिया है, बहुत सारे क्वेश्चंस को, बहुत कई चैप्टर्स को, कई एक्सरसाइज को कम कर दिया है। तो ये जो हम पढ़ाई कर रहे हैं, ये हम जो हमारी नई बुक है, जो हमारा नया सेशन चल रहा है 2023-24, उससे उस बुक से हम क्या कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, हम उसी बुक के क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं। तो आज हमने कितने क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, चार, यानी एक के चार भाग सॉल्व कर लिए। अब आप इसको क्या करिए, रिवाइज करिए। फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।